Hello Friends, Assalamualaikum, welcome back to my channel. मैं हूं Sadaf और ये मैं स्टार्ट कर रही हूं फेशियल ऑयल सीरीज़, जिसकी हर वीडियो में मैं आपको अलग-अलग फेशियल ऑयल्स के बारे में बताऊंगी, उनके Benefits क्या हैं, उनके Side effects क्या हैं, वो कैसे यूज़ होते हैं, एवरीथिंग। तो अगर आप लोग फेशियल ऑयल्स के बारे में जानना चाहते हैं या क्या-क्या Benefits हैं या हम कैसे यूज़ कर सकते हैं या कुछ भी उसके बारे में, तो ये वीडियो और मेरी आने वाली हर वीडियो ज़रूर दिखेगा, क्योंकि मैं इस वीडियो में और आने वाली हर वीडियो में सारे फेशियल ऑयल कवर करने वाली हूँ जो कि हमारी skin और hair के लिए बहुत ही बेनिफिशियल हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हमारा फर्स्ट ऑयल है jojoba oil. Jojoba oil जो है एक बहुत ही बहुत ही अच्छा ऑयल है जो हमारी skin के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। First of all, jojoba oil जो है ये एक वैक्स है, but it appears like oil. और इसकी सबसे अच्छी बात है कि ये हमारी skin को ट्रिक कर देता है कि हम अगर हम इसे अपने फेस पे अप्लाई करते हैं तो ये ट्रिक कर देता है कि हमारी skin ने ऑलरेडी बहुत सारा ऑयल जो है वो प्रोड्यूस कर लिया है, जिसकी वजह से हमारी skin जो है और ऑयल प्रोड्यूस नहीं करती है। और ये ऑयल जो है हमारी skin एंड hair दोनों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। jojoba oil में बहुत सारे विटामिन्स, न्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो चलिए स्टार्टिंग से बात करते हैं कि हम किस किस चीज़ में इस jojoba oil को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे फर्स्ट है, ये एक बहुत ही प्यारा मॉइस्चराइज़र की तरह काम करता है। तो अगर आपकी ड्राई skin है तो आप एज अ मॉइस्चराइज़र जो है jojoba oil यूज़ कर सकती हैं। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे अपने किसी भी मॉइस्चराइज़र के साथ मिक्स करके भी यूज़ कर सकती हैं ताकि आपको इस ऑयल के अच्छे Benefits मिल सकें। लेकिन हाँ, इसकी एक बात है कि ये वाटर बेस्ड या जेल बेस्ड जो मॉइस्चराइज़र्स होते हैं ये उसके साथ जो है मिक्सअप नहीं हो पाता है। तो अगर ये क्रीम बेस्ड या ऑयली मॉइस्चराइज़र है, ऑयल बेस्ड मॉइस्चराइज़र है, तो उसके साथ आप jojoba oil मिक्स कर सकती हैं। अगर आपको सनबर्न हो गया है, टैनिंग हो गई है, तो इसकी बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है, ये anti bacterial and anti inflammatory है। इसमें बहुत ज़्यादा विटामिन ई होता है। जहाँ भी आपको टैनिंग हो रखी है, सनबर्न हो रहा है या कोई भी इन्फ्लेमेशन हो रखी है, वहाँ पे आप थोड़ा सा jojoba oil लेके हल्के हाथ से रब कीजिए। ये बहुत ही सूदिंग इफेक्ट देगा आपकी skin को और बहुत जल्दी ही हील कर देगा। अब इसका नेक्स्ट बेनिफिट आता है कि बहुत सारे लोग बहुत ही परेशान होते हैं जिनके एक्ने हो जाते हैं, ब्रेकआउट्स होते हैं बहुत ज़्यादा, कि वो सोचते हैं कि फेशियल ऑयल्स तो हम अप्लाई नहीं कर सकते अपने फेस पे, क्योंकि ये हम लोग एक सोचते हैं ना, ऐसी मेंटालिटी होती है कि ऑयली skin है पहले से ही, अगर हम फेशियल ऑयल अप्लाई करेंगे तो हमारी skin पे ब्रेकआउट हो जाएंगे, एक्ने हो जाएंगे। बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। jojoba oil में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि आपके एक्ने को हील करने में हेल्प करता है। तो अगर आपको एक्ने या ब्रेकआउट्स हो गए हैं कहीं पे, तो आपको एक छोटा सा अमाउंट, एक ड्रॉप लेनी है jojoba oil की, और जहाँ भी आपके एक्ने हुए हैं या जहाँ भी जिस भी एरिया में ब्रेकआउट्स हैं, आप वहाँ पे बहुत हल्के हाथ से उसे अप्लाई कर लीजिए और उसे पूरी रात के लिए छोड़ दीजिए। नेक्स्ट मॉर्निंग आप उसे वार्म वाटर से अपने फेस को वॉश कर लीजिए और विद इन डेज़ आपका एक्ने या ब्रेकआउट्स की जो प्रॉब्लम है वो आराम से हील हो जाएगी। तो ये एक्ने के लिए भी बहुत अच्छा है। अब इसका नेक्स्ट बेनिफिट है जो हम सब मरते रहते हैं जिसके लिए, वो है ग्लोई skin. हम लोग ग्लोई skin के लिए क्या क्या नहीं करते, फेशियल्स कराते हैं, क्लिनजिंग करते हैं, बहुत सारे मेथड्स अप्लाई करते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स अप्लाई करते हैं, बट हमें जो है वो उन सब में केमिकल्स होता है तो वो सब हमें नुकसान देती है, हमारी skin को वो सब हार्म करता है। तो अगर आप नेचुरल ग्लोई skin चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा सा jojoba oil मॉर्निंग में आफ्टर क्लीनिंग योर फेस या आफ्टर वॉशिंग योर फेस आपको थोड़ा सा jojoba oil अप्लाई कर लेना है अपने फेस पे और ये एक आपको बहुत ही ग्लोई लुक देगा, बहुत ही नेचुरल लुक देगा। लाइक अ सीरम जैसे आप अप्लाई करते हैं फेस पे और एक शाइन आ जाती है, बिल्कुल वैसा ही ये लुक आपको देगा। तो ये आपकी skin को बहुत ही ग्लोई और बहुत ही हेल्दी बना देता है। अब एक बहुत बड़ी हमारी skin की प्रॉब्लम्स होती है, जैसे जैसे हम एज करते हैं हमें फाइन लाइंस एंड रिंकल्स की प्रॉब्लम हो जाती है और हम लोगों को बहुत ही टेंशन हो जाती है कि अब क्या करें। तो अगर आपको फाइन लाइंस एंड रिंकल्स हैं तो jojoba oil fine lines and wrinkles को ठीक करने में हेल्प करता है। इसमें विटामिन ई है एंड ये सेल रीजनरेशन में हेल्प करता है, जिसकी वजह से आपकी जो फाइन लाइंस एंड रिंकल्स हैं वो रिड्यूस होने लगते हैं विद टाइम। तो आप इसको एंटी एजिंग सीरम या एंटी एजिंग ऑयल की तरह भी यूज़ कर सकती हैं। और फॉर एंटी एजिंग आप इसे मॉर्निंग या नाइट या फिर दोनों टाइम में जैसे आपको सूटेबल हो आप वैसे अप्लाई कर सकती हैं। ये बहुत ही बेनिफिशियल है। एक प्रॉब्लम होती है कि बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अगर हम फेशियल ऑयल या jojoba oil अप्लाई करेंगे तो कहीं हमें ब्रेकआउट्स ना हो जाए, एक्ने ना हो जाए। तो बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि jojoba oil जो है ब्रेकआउट्स बिल्कुल नहीं देता है, बल्कि ये एक्ने पिंपल्स को हील करने में हेल्प करता है। और इसकी एक और प्रॉपर्टी है anti bacterial anti fungal property, जिसकी वजह से ये क्या करता है, अगर आपको कोई भी skin प्रॉब्लम है जैसे सोरियासिस, एक्जिमा, तो आप उसमें भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। ये आपकी skin कंडीशन को हील करने में भी हेल्प करेगा। तो अगर आपको एक्जिमा वगैरह है तो आप क्या करिए, थोड़ा सा jojoba oil लीजिए, उस एरिया में हल्के हाथ से अप्लाई कीजिए, बिल्कुल बहुत ज़्यादा रब नहीं करना है, बहुत हल्के हाथ से अप्लाई करके उसे छोड़ दीजिए और ये आपको बहुत ही जल्दी रिजल्ट देगा और आपका एक्जिमा बिल्कुल पूरी तरीके से हील हो जाएगा। इसका एक और बेनिफिट भी है। अब हम क्या करते हैं, मेकअप लगाते हैं, उसके बाद मेकअप रिमूव करने के लिए हम बहुत ज़्यादा मेकअप रिमूवर्स अप्लाई करते हैं, जो कि water based, oil based, gel based, cream based, बहुत सारे बेस टाइप आते हैं।
तो अगर आप चाहें तो jojoba oil जो है एज अ मेकअप रिमूवर भी बहुत अच्छा वर्क करता है। आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा सा jojoba oil अपने हाथ पे लीजिए, ऐसे रब कीजिए, पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कीजिए और ये आपका मेकअप बहुत अच्छे से रिमूव करेगा। उसके बाद किसी भी टिश्यू या वेट वाइप से आप उसे क्लीन कर लीजिए और फेस वॉश कर लीजिए। तो ये एज अ मेकअप रिमूवर भी काम करता है। तो आपने देखा कि jojoba oil के कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं। अगर आपकी ड्राई skin है तो एज अ मॉइस्चराइज़र ही काम करता है, एक्ने है, ऑयली skin है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक्ने, ब्रेकआउट्स, एक्जिमा, सोरियासिस, बहुत सारी skin कंडीशंस में ये हेल्प करता है। बट हाँ, अगर आपकी ऑयली skin है तो इसे पूरे फेस पे नहीं अप्लाई कीजिए, जहाँ पे आपको एक्ने या ब्रेकआउट्स हैं आप उस एरिया में अप्लाई कीजिए। ये ड्राई skin के लिए बहुत अच्छा है एज अ मॉइस्चराइज़र और ये आपको fine lines, wrinkles, anti ageing में हेल्प करता है। और सबसे अच्छी बात है ये आप अपने hair में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपको hair प्रॉब्लम है तो jojoba oil हेयर्स के लिए भी बहुत अच्छा है। अब ये तो सारे हो गए इसके अच्छी अच्छी बातें। अब बात करते हैं कि jojoba oil के साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। तो ऐसा jojoba oil का कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है, बट येस इससे किसी किसी skin में एलर्जिक रिएक्शंस हो जाते हैं। सो बिफोर स्टार्टिंग या बिफोर अप्लाइंग आप क्या करें, थोड़ा टेस्ट ज़रूर कर लें अपनी skin पे कि आपको इस ऑयल से एलर्जी तो नहीं है या आपको कोई रिएक्शन तो नहीं हो रहा है, क्योंकि इससे एलर्जिक रिएक्शन होके आपको थोड़ा रैशेज़ या इचिंग हो सकती है। तो ये आप ज़रूर चेक कर लें। वैसे ये ज़रूरी नहीं है jojoba oil के लिए, ये आप कोई भी skin पे आप अपने, चाहे वो केमिकल प्रोडक्ट हो या नेचुरल प्रोडक्ट हो या कुछ भी हो, आप skin पे अप्लाई करने से पहले उसे एक पैच टेस्ट ज़रूर कर लें, क्योंकि बहुत सी बार हमारी skin पे बहुत सारी चीज़ें सूट नहीं करती हैं हमारे skin के हिसाब से, जिससे काफ़ी एडवर्स इफ़ेक्ट या रिएक्शंस हो जाते हैं, ब्रेकआउट हो जाते हैं या कुछ और प्रॉब्लम्स हो जाती हैं skin में। तो ये तो थी हमारी वीडियो आज की jojoba oil के ऊपर। अब नेक्स्ट वीडियो होगी किसी और ऑयल के ऊपर, वो भी फेशियल ऑयल के ऊपर। तो आप बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.